हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं हूं vishvaa. तो आज के इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि Microsoft Word में किसी शेप को transparent कैसे बनाते हैं। बहुत ही आसान से स्टेप्स में समझेंगे। Microsoft Word पर इससे पहले भी कई सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक मैं कवर कर चुका हूं। नीचे डिस्क्रिप्शन में playlist का लिंक दिया हुआ है, वहां से जाकर के आप वो वीडियोस देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे पहले एक शेप ड्रा कर लेते हैं। तो उसके लिए हमको जाना है ऊपर के रिबन में इंसर्ट टैब में। ये रहा इंसर्ट टैब, इस पर क्लिक कर दीजिए। तो नीचे आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे। हमको जाना है shapes पे। ये रहा shapes, इसके ड्रॉप डाउन पे क्लिक करिए और मन चाहा शेप सेलेक्ट कर लीजिए। तो मान लीजिए कि हम यहाँ से रेक्टेंगल जो है वो सेलेक्ट कर लेते हैं, जिसको हमने क्लिक कर दिया। अब आप देखेंगे ये प्लस साइन बनकर के आ रहा है। अब अपने हिसाब से एक रेक्टेंगल हम यहाँ ड्रॉ कर लेते हैं। ठीक है, ये रेक्टेंगल ड्रॉ हो गया। अब रेक्टेंगल के बीच में कहीं पर भी कर्सर ले जाकर के राइट क्लिक कर दीजिए। ठीक है, तो नीचे आपको मिलेगा फॉर्मेट शेप करके एक ऑप्शन। ठीक है, इस पर क्लिक कर दीजिए। तो राइट साइड में आपको बहुत सारे ऑप्शन दिखाई पड़ेंगे फॉर्मेट शेप से रिलेटेड। हमको क्लिक करना है फिल पे। ठीक है, ये हो सकता है ऐसे भी दिखाई पड़े, तो अगर आपको नीचे का ऑप्शन देखने हैं तो इसके एरो पे क्लिक करेंगे तो नीचे सारे ऑप्शन आ जाएंगे। अब यहाँ देखिए, ये है ट्रांसपेरेंसी का ऑप्शन। बस जैसे जैसे इसको आप बढ़ाते जाएंगे आप देखेंगे कि शेप जो है वो transparent हो रहा है। ठीक है।